महिला उत्थान को लेकर समा सेवी का वक कॉंग्रिस नेती राजू चंदा पिछले कई वर्षों से काम कर रही है इनके प्रसिक्षन सीवी से अनेकूं महिलाएं प्रसिक्षन लेकर स्वयम की रोजगार का संचालन भी कर रही है विधायक देविंद यादाव का इन्हें सतत मा दर्शन मिलते आया है आई देखते हैं राजू चंदा से हुई बातचीत के खास अंश नमस्कार दोस्तों ग्रेंड एशियन न्यूस की खास पेशकर एक मुलाकात में आज हमारे साथ हमारे स्टूडियों में मौजूद है राजू चंदा जी किसी परिचे की मोहताज नहीं ऐसी कुछ व्यस्ता उपलब्द कराई गई कि महलाएं आज स्वारोजगार से जुड़ी हैं और अपने साथ साथ अपने परिवार का भरन पोश्चनर भी कर रही है इस्टूडियों में मौजूद आज राजू चंदा जी से हम जानना चाहेंगे कि इस कार की शुरवात इन कर जीवन पर चाहें आप तोड़ सा हमारे दर्शक जाना चाहतें जी मैं छोटे से अपने भिलाई पावर हॉस में ही मेरा जनम हुआ है वहीं से पली बढ़ी ही जब बच्वन से मापा लोगों को देखा है उनके संस्कारों से पले हम लोग भी उनका भी यही था कि मतलब सेवा करते रहते थे उनसे ही सीखा है और इसी मार्क दर्शन में चल रह हरा तो वैसे ही आदत हमारे अन्दर में भी है तो बहलाओं के लिए कुछ करने के लिए बहुत सालों से अन्दर से बच्छ लगों को सारी सब्वार लगों को सब शजुदा मिले आच्छा रहे है। बनाते थे फपर थोड़ा बहुत जोदो आता था जिस्दिस को भी अगर बहर से आ दिछी में दोर में जब शादीयों के चले गई दो में दौर में रहने लगे तो वहां पे बहुत चुछी था जिसे पार्लर के लाइग अगेरा तो भी बच्छे लोगों को देते रहे तो वो थोड़ा सा अच्छा लग रहा था अभी जब मैंने उसके बात हमेशा ही चलते ही रहता था जितना हो सकेगा उतना ही कर सकते थे करते रहते हैं जिन लोगों को कोई मदद हो गया शादी हो गया बिया हो गया महिलाओं से जुड़ा वा जो भी कारी रहता था उसमें बढ़ चड़ के भाग लेना मुझे अच्छा लगता है बहन बेटियां सब की होती है उनसे प्यार होता है और वो बहन बेटियां हमेशा प लोगों के लिए बहुत अच्छा से और आफ नधु प्यार करने वाले रखते हैं एक बार अगर अगर अब उसको बेटी बोल दो वो भरोस्य के साथ बास करती है यह मा करती है वो फो मुझे बहुत अच्छा लगता है तो उनके साथ करते रहती हूं और अभी भी शिखाते ए इसे सिली।एटे लोगों को नहीं आता है, तो हम लोग पॉर्मा से जैसे ये बलाउस का है, बलाउस कुझा है लोग उनको अच्छे तो सिखाते हैं किसे कटोरि bran ruin urgent cinco आएघंोरु आता है और ये ऐसे बहुत अच्छा लगता है कि हम उनके लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं जैसे सिलाई हो गया, जैसे बहुत सारे सूट में सिल पाते हैं तो हमारे पास में जैसे सूट की कटिंग रहती है हम उससे सिखाते हैं बच्चे लोगों को ताकि वे बच्चे अपने पैरों में खड़े हो सके और वे डगमगाए ना और विचलित ना हो उन लोग उनको कुछ नहीं मालुम है जैसे सालों साल सीखते हैं लेकिन वह अच्छे से अगर उनके पास अगर फॉर्मा है तो वह अच्छा जाते हैं अगर तो सीखते हैं तो खुद के लिए सीखते हैं दूसरों के लिए माडम दूसरा सवाल आप से महत्वपूर यह कि चुकि आप महिला उत्थान को लेका जैसे कि आपने बताया कि आपको अपने घरेलू माहुल को वातावरण को जोड़ने कि चुछ करने के लिए महिलाओं के लिए करने के लिए डिन प्राइणs रहां हो तो माडम अपके दूंपución वीर्णाों लगातार महिला उत्थान को लेकर के महिलाओं को रोजगार मुलक कारियों से जोड़ने शीविर आउजित के जाते हैं तो कितनी महिलाओं से लाभनवित हो चुकी है और स्वेम का रोजगार जिनके द्वारा चलाया जा रहा है जैसे कि वैशाली नेगर में जब हम चुनाओ लोगों का उस वक्त हमने यहां पर चालू किया था अपना हाउसिंग बड़ में पूरा तो 6-7 वाड में सिखाया था क्योंकि उस टाइम पर भी देवेंद्यादोजी बहुत मदद करें वह हमेशा हम लोगों को मदद करते थे आते थे हम लोगों के प्रोग्राम में उनका अच्छा लगता था कि कोई आते हमारे लिए जो हम लोगों के लिए महिलाओं के लिए अब भवन नहीं था हम लोग के पास में आउसिंग बोड में कहीं पर भी महिलाओं को सीखने के लिए तो उन्होंने वो जो भवन भी दिया उन्होंने सीखने के लिए और आज भी सीख कर रही है अपने घर से कर रही है कुछ लोग आपक सारी दुकानों में लग गया है कि पर आपको लगातार मार्ग दर्शन मिलता रहा है उनके प्रेणा से भी आपके द्वारा कई संभाव कारे को किये गए तो हम माड़ा माँ से जानना चाहेंगे कि विलाई नगर विदान सब्सक्राइब किन किन वाड़ों में अभी हाल फिलहाल में जो में जो शीवरों का जो आउजन किया जा रहा प्रसिक्षण चीविर का उनका तो बहुत बड़ा उनका सोच ही अलग है उनके सोच के लिए तो कुछ बोल नहीं सकते हैं बोलना कम है क्योंकि वैसे वेक्ति के लिए अगर बोलना है तो कम पड़ेगा वे बहनों के लिए आ गया है तो अभी 19 वाड चलता है 19 वाडों के लिए वे सारे चीजों का वैबस्ता करते हैं और 19 वाड में 200 महिला है आज रोजगार में खड़ी है उनके वज़े से और हर वाड में से 11 लोग को चुना गया है और वे सीखते भी है और मतलब सारे लोगों को अच्छा रोजगार भी दिया उनके और आगे भी वो करते रहेंगे हम उनका अभारी है हम सब बेहने और बेटी उनके अभारी रहेंगे और हमेसा उनके लिए खड़े होना पसंद करेंगे क्योंकि वे हमेसा बेहन और बेटी के लिए खड़े रहते तक पर में और मैं भी जाती हूं तो बोलते भी हैं कि अमा जी को क्या चा साथ काम करूंगी वो एक बेटा बन करके या तो बोला जाता है पिछले जनम में एक राजा होंगे वे जो प्रजा के लिए बहुत अच्छा सोचते हैं उस तरेके से वो काम करते हैं एक नायक की तरह और हर चीज को विवस्ता करके देते हैं मेरे मूझ खोलने से पहले ही वे स सारे चीज कर देते हैं पूरे वालों के लिए तो उनके साथ काम करते हैं मुझे में भारा जाते हैं तो कौन-कौन सी चीजे जो काम का जी महिलाओं को सिखाए जाती जिन से वे आगे अपना रोजगार संचालन कर सके के सवाल अंभी बनके अभी जैसे ब्लाउस हैं बहुत लोगों को नहीं आता है और वे सीखते भी हैं तो आधा दोरा उनके पास सीलाना भी नहीं चाहते हैं रेडिमिड अगर आज हम करीद के ना पहनते वो कोई तो भगवान तो नहीं बनाया है वो भी तो इनसानी बनाते है तो उसको सीखे नहीं न ढंसे इसे कोई भी सिखाता है कुछ भी सिखा देता है उसको उनलग ले लेते हैं लेकिन अगर वही ब्लाउस गर खुद हमारे पास जैसा फॉर्मा के साथ देते हैं उसमें कहां से अगर मान लेजी आपने आपके पास में यह 32 नंबर का है या तो अगर आप अच्छे वाले मार्केट में जाके सिलाते हो तो साड़े साथ सो रुपया पान सो रुपया इसका इतना रेट रहता है तो क्यों ना वह महिलाएं आज जो सीख करके जो इतने बड़े फ्लैट परम दिये हैं विधायक जी ने कभी सोच नहीं सकते महिलाओं के लि वह भी बोलते हैं तेकिन वह मैं बुजर्ग हो करके इतना आगे जाती हूं तो उनको अच्छा लगता है और वह चाहते हैं कि मैं और और क्या चाहिए अम्मा जी क्या करना चाहते हैं तो पारलर हो गया जिलाई हो गया अभी कुटुर दियोग में बहुत सारा है मापड़ ह चाहर है बड़ी है समों के लोगों भी इसमें अभी सामिल हो रहे हैं हमारा भी नेक्स्ट वही वाला है चल रहा है माड़ा में यहां पर एक सवाल यह भी आता है चुकि आप जैसे कि हम मेरे द्वारा खुद देखा गया इस चीज को जो प्रसिक्षान सिवीर जो आप आयो बानता निशूल कre स्वाह चल रहा है उँट्रा और पूरविधाइक करें हैं उनको जाकर में बोलती हूं और एक बेटे की तरह हग्षे वह मेरे बेटे जैसे हैं करते हैं वही प्यार्ण मैंने उनके काम करते हैं पेटा समझ सकता है वैसे वह समझते हैं चुछ जो मांगती हूं भी भी देख दो कि मिला तो जो वहाल ही में जो तीजा पर्वन निकला है उसके पूर्व जो राखी निकली थी इस दौरान भी मैलाओं का मैलाओं के लिए आपके आपके दौरा काफी विवस्ता की गई थी चूड़ियों से लेके स्राग सता तमाम तरह की स्रिंगार सामगरियां उपलब्द क कराएं गए थी तो यह माडम इसके पीछे आपके क्या सूच थी वह जैसे उन्हों मैंने जाकर अगर बोलती हूं कुछ भी कि सारा आपन महेंदी करा लेते हैं तो हां हां ठीक कर लेजी अब मैं बोलते हैं चूड़ी बाटना चाहती हूं हां हां माजी बाट लिए तो जो कोई अगर मैं बोलते हूं किया सारा आपन को ऐसा करना चाहिए मैं मतलब मैं इसमें खुश हूं मैं को यह वाला आईजित कर दीजे तो वो खुश हो जाते हैं मैं भी चाहता हूं मैं भी बेहनों के लिए चाहता हूं मैं भी बेटी लोग करना चाहता हूं मैं भी बेहनों क लिए या तो फिर वो जाते हैं हर वाड में देखने के लिए हार मैंने सुरूशें उन से प्रभाई थे तिम एक बार गई थी उनको नो-तीन बार मैं जल्दी से कहीं पर जाना आना पसंद नहीं करते थी तो मैंने एक बार देखा उनको बहुत सरे सेवा करते वे उनको हर जगह में मैंने पाया उनको देखा समझा तो मैंने कहा नहीं इसका रेकुमंट अब तक जारी रखना चाहते हैं चुकि भिलाई नगर विदान सभा में लगातार आपके दोरह कारे किया जा रह और भी जो अन्य विदान सभा चेत्र की जो महिलाएं वह भी आज बेरोजगार हैं काम की तलाश में यहां भटकती हैं उन्हें काम नहीं मिलता परिशानियां मांसी कुरूप से परशान रहती तो ऐसी महिलाएं जिने कोई प्लेट फॉर्म अभी हाल फिलहाल में आ था हम लोग तो पता भी निए था यहां पर प्रसन जाते थे देवेंद्यादा के पास बहुत एक साल एँप इंड़ साल बीतने की बात पता चला कि वह विदायक नहीं थे यहां इस वाड के विदायक कि मतलब यह इतने प्रशीद हो गए हैं कि सब के बीच में रहते हु कि यहां के कौन है तो वहां से आते थे और हम लोग के लिए मदद भी करते थे हम लोग दिलाए और जो भी अगर हम लोगों को जरूत रहता अब को अब के इस जो भर पूर आपको समरतन हिं सबस्क्राइब को लिए और हम लोग सबस्त अनुनार communications project ह locked BILL अधायग देवन जयतों जी है यहां के लिए बहु करते थे थे देड़ दो साल के बाद पता चलाए कि नहीं कि यदर क्या लग है और उदार क्या लग है और वो कभी नहीं बोलेंगे आपने मुझ से कि मैं इधर वाले के नहीं करऊंगा बैसे और आगे आकर कि महिलाओं के लिए भी और उधार भी करें उन्होंने और भवन भी दिया और बच्चों लोगों सीखने के लिए और आज जो बच्चे सीखें जितने बच्चे लोग यहां पर कम से कम तीन चाहर हजार बच्चे सीखें हैं हाउसिंग बोड़ के उनको सबको सेटिफिकेट भी मिला हमारे जो हमारी जो महिला दर्सक जो आपका आज का अपना कारिकरम देख रही उनके लिए अब क्या कहना चाहती है चुकि ऐसी कही महिलाएं जो का काम तो करना चाहती लेकि उन्हें कोई प्लेट फार्म उपलब्द नहीं हो पाता जिसकी वज़से वह घर में बैठी रहा जाती तो उनके लिए क्या कहना चाहिए महिलाएं करने के लिए अभी आगे आए हैं बाहर निकले उन लोगोंने उनको पता तक नहीं था कि अभी जो चार जन के बीच में बैठ रहे हैं जो उन लोग सीख रहे हैं उनको अंदर से खुशी आ रही है एक दूसरे के साथ में रह रहे हैं उनको पता चल रहे है कि जो सुई धागा तक नहीं पकड़ने आता था वह आज ब्लाउस सील के पहंद रही है, कल एक्जाम हम लोग taken कल से एक्जाम चाला हुआ है, अग्जाम हुआ था और अज सक्टर 2 में एक्जाम है, तो ऐसी होनी सेवाड में हमारे एक्जाम चाला हो गया, तो हम जाते हैं तो वह पे डर के मारे महिलाएए, इकशे ढर जाती है, रात क अब उनके अंदर इसका क्रेज है जैसे मैंने यही बोला था रात को भी देखो जैसे आप लोगों ने बच्चे लोग को कितना सताया होगा एक्जाम बच्चे लोग देने गए होते तो आज पता चल रहा है एक्जाम के बारे में तो वह महिला है अंदर से अभी घर से बाहर निकल निकल के आ रही है सिख रही है तो वह विधायक कही है वह क्या कहना चाहिए अगर कुछ है आज विदान सबा में कुछ और है तो वह विधायक कही है क्योंकि वह अगर नहीं होते तो यह मैं इतना अच्छा सा नहीं कर पाती वह महिलाएं जो है अब मैं भी बलते हूं कुल घर में मत पैठो, ऐसे बहुत सारा काम है, जब तक महिला आए ये नहीं सोचेगी कि अरे मैं कैसे निकलू, मेरे पास टाइम नहीं, अपने लिए निकालो, खुद के लिए निकालो, जो आप सीखोगे वो खुद के लिए है, जैसे सब काम है, वैसे ये भी काम है, अगर म महिलाओं के लिए वो खुशियां भी लाना चाहते हैं, तो आप लोग जो सीखोगे, आप लोग जो करोगे, वो आपके खुद के लिए है, दूसरों के लिए नहीं, आप जब सीख रहे हो, आप अपने लिए हैं, तो महिलाओं भी बहुत खुश हो करके कर रही हैं, सीख र जाएगा और उसमें चार-पांचाजार महिलाएं काम करें दर्श को यह थी हमाई साथ राजू चंदा जी जो लगातार महिला उत्थान को लेकर कई पिसले कई वर्षों से कारे कर रही है चुकि राजू चंदा जी के नेतृत में सेकुड़ों महिलाएं आज लावनवित हो च कर रहे हैं इनके कार्यों को विलाए नगर विदयायक भिदयादावा दौरा लगातार अपना मार दर्सांत दिया जाता रहा है किसी तरह की इनके द्वारा कार सामने कि वह वह भी सामने आए अपने हाथों में छिपी प्रतिवा को सब सबके सामने प्रदर्श्चित करें कुछ है स्वयम के लिए बाउड़ अपने आने ओले भविस्ट के लिए जोड़े और किसी तरह कि यह ऑषगतों का आपके सामने किसी तरह कि दिखत यह परशानिय आती तो राचु चंद्धा जी से आप स्वाता स्वामेर संपर कर सकते हैं नमस्कार विदायक जी है वह वह उनका कहना है कि मेरे पूरे वाड के लिए नहीं, सभी के लिए मैं एक भाई हूँ और जितना हो सके का मैं सब लोगों के लिए करूँगा तो आप लिए निच्चिन्त हो करके विधायक जी के पस में भी अपना जाएगे आप लोग सब लोगों के सुनते हैं अभी तो आपके हर आड में जाते हैं देखो अगर हम लोग जाते हैं कहीं पर भी तो एक दिन दो दिन चलेंगे ठक जाएंगे लेकिन वो लगातार बोलवां जब देखें आप अपने घर के बेटा हो भी अपने घर का भाई है हो लेकिन वो लगाता है कल बारिश में भी भींग करके उन्होंने चला का और मुझे बहुत तकलीफ हो रही थी और मुझे बहुत तकलीफ होता है आप लोग को होता या नहीं होता नहीं मालू है अगर मुझे बहुत तकलीफ हो रही है कि वो हमेशा चलते रहते हैं बारिश में इधर उधर तो हम उनका सपोर्ट करना चाहिए और वे क्या चाहते हैं वो महिलाओं को आगे करना चाहते हैं तो महिला जब तक अगर आगे आकर के खुद स्वयम नहीं बोलेगी कि मुझे काम करना है और काम करने की जब सक्षम होते हैं